कार्तिक मास को शास्त्रों में उत्तम मास कहा गया है। इस मास में भगवान विष्णु चार महीने अर्थात चातुर्मास की निद्रा से जागते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार इसी महीने में कुमार कार्तिकेय ने तारकासुर का वध किया था। शास्त्रों के अनुसार कार्तिक मास में तुलसी पूजन तथा तुलसी का सेवन का भी विशेष महत्व है।
साल 2023 में Kartik ka mahina 29 अक्टूबर से शुरू हो रहा है और कार्तिक महीने की अंत होगा 27 नवंबर 2023 को।
इस माह में पवित्र नदियों में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान का बहुत ही अधिक महत्व है। घर की महिलाएं सुबह जल्दी उठकर स्नान करती हैं। यह स्नान कुंवारी और वैवाहिक दोनों के लिए ही उत्तम है। इस माह की एकादशी, जिसे देव प्रबोधिनी एकादशी कहा जाता है, इसका भी बहुत अधिक महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु चार महीने की निद्रा के बाद उठते हैं, जिसके बाद से सभी मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इस महीने तप एवं पूजा पाठ उपवास का भी विशेष महत्व है, जिसके फलस्वरूप जीवन में वैभव की प्राप्ति होती है। इस माह में तप के फलस्वरूप मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस माह के प्रताप से रोगियों के रोग दूर होते हैं।
Kartik
कार्तिक मास में पवित्र नदियों में, मंदिरों में दीपदान किया जाता है। साथ ही आकाश में भी दीप छोड़े जाते हैं। यह कार्य शरद पूर्णिमा से शुरू होकर Kartik Purnima तक चलता है। दीपदान के पीछे का सार यह है कि इससे घर में धन आता है। कार्तिक माह में दान का भी विशेष महत्व है। इस पूरे माह में गरीबों एवं ब्राह्मणों को दान दिया जाता है। इन दिनों में तुलसी दान, अन्नदान, गौदान एवं आंवले के पौधे के दान का भी बहुत अधिक महत्व बताया गया है। कार्तिक माह में कई तरह के नियमों का पालन किया जाता है। पूरे माह मास में मंदिरा आदि व्यसन का त्याग किया जाता है। कई लोग प्याज, लहसुन, बैगन आदि का सेवन भी नहीं करते। इन दिनों फर्श पर सोना उपयुक्त माना जाता है। कार्तिक में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान किया जाता है एवं तुलसी, सूर्य देव को जल चढ़ाया जाता है।
एवं ब्रह्मचर्य का पालन किया जाता है।
आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।